हाँ, तो अपन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट किया था अपन ने और वो आज हो जाएगा आपके कंप्लीट, ठीक है। यानी कि अपन ने इन दिनों में दो बड़े टॉपिक कर लिए, एक तो रीति रिवाज बहुत बड़ा टॉपिक है, और एक ही अपने स्वतंत्र सेनानी जिसके अंदर अपने पार्ट वन और पार्ट टू दो तो पढ़ चुके, और आज पार्ट थ्री बेसिकली ये महिलाओं का है, ठीक है भाई। कौन कौन सी ऐसी महिलाएं भी रही जिनका हमारे जो है इनमें योगदान रहा, वेरी इंपॉर्टेंट है। महिलाओं से क्वेश्चन आपके रीट, ठीक है, आपके फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, इन जैसे एग्जामों में, सिविल सर्विसेज के एग्जामों में, एलडीसी में, वीडियो में, इन एग्जामों में क्वेश्चन यहाँ सीधा सीधा पुटअप आ रहा है, सीईटी में भी, सीईटी में भी, ठीक है। यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आ रहे हैं, इसलिए ये वाला पार्ट भी अपन को करना बहुत ज़रूरी था। फिर ये अपना चैप्टर जो है बहुत शानदार तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। इनमें अपन बेसिकली क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज, हालांकि फिर भी एक आधा नाम कम ही है और भी ज़्यादा ही पढ़ेंगे उल्टा। श्रीमती दुर्गा देवी है, रमा देवी हैं, सत्यभामा है, इंदुमती गोयनका है, नगेंद्र बाला है, जिनसे सीईटी में क्वेश्चन आ चुका आपको बताइए। कोकिला देवी है, खेतुबाई है, शांता त्रिवेदी हैं, जानकी देवी बजाज है, नारायण देवी है, शांता त्रिवेदी हैं, खैर ये नाम रिपीट हो गया होगा। लक्ष्मी देवी है, अंजना देवी चौधरी है, मिस लूटर हैं, कालीबाई है, किशोरी देवी हैं, जानकी देवी है। कालीबाई वही हैं जो अपने सेंदा भाई जो अध्यापक थे उनके बारे में पढ़ा था। किशोरी देवी, जानकी देवी, सीता देवी। इसके अलावा प्रजामंडल आंदोलन जो हुए थे उनमें भी कुछ महिलाओं की भूमिका रही थी, वो भी अपन पढ़ने वाले हैं, चाहे विजय सिंह पथिक की वाइफ हो, चाहे अपने माणिक्यलाल वर्मा की वाइफ हो, उन सभी के वाइफ के बारे में पढ़ेंगे जिनका भी बहुत बड़ा योगदान जो हमारे प्रजामंडल आंदोलन के अंदर भी रहा था, ठीक है। कुल मिला के टॉपिक अपना आज कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में आज आपको दिसंबर का एक प्लान मिलेगा बहुत ज़बरदस्त, जो कल से ही आपको फॉलो करना है, बहुत ज़्यादा शानदार होने वाला है, पूरे दिसंबर का है वो, बहुत गजब का प्लान होगा। उस प्लान को क्योंकि काफ़ी दिन में बीच में दिवाली भी थी, शादियां भी थी, रिसेप्शन काफ़ी फंक्शन वगैरह थे घर में और आपके भी होंगे, तो अब अपन वापस कंटिन्यू क्लास करने वाले हैं। तो दिसंबर से अपनी जो स्टडी है वापस वही धार पकड़ने वाले हैं, बहुत गजब की स्टडी होने वाली है और एक एक चीज़ फिर से रिवाइज करेंगे, काफ़ी दिन हो गया तो अब एक भी दिन मिस नहीं करेंगे, एक तारीख से अपन को पूरा टाइम टेबल फॉलो करना है, ठीक है। पहले अपन बात करते हैं जानकी देवी बजाज के बारे में। पहला इंपॉर्टेंट है जन्म मध्य प्रदेश, जावरा जगह पड़ती है मध्य प्रदेश में, एमपी में, वहां पर इनका जन्म हुआ। 1902 में जमनालाल बजाज के साथ, ठीक है, जानकी देवी का विवाह हुआ, ठीक है। तो शादी भी इंपॉर्टेंट है, पुनर्विवाह भी इंपॉर्टेंट है। खूब सारी अपन महिलाओं के बारे में पढ़ेंगे जिनका पुनर्विवाह हुआ, वो भी अपन देखने वाले हैं। हालांकि इनका तो इनकी शादी हुई थी जमनालाल बजाज के साथ में, और जमनालाल बजाज के निजी सहयोगी के रूप में सहयोग करते हुए, सीधी सी बात है जमनालाल बजाज गांधी जी के खास थे, तो ये भी गांधी जी के साथ में आंदोलन में भाग लेंगे। मतलब अपन वही पढ़ रहे हैं कि महिलाओं की भी क्या-क्या भूमिकाएं थी। तो गांधी जी के जितने मूवमेंट हुए, जितने भी आंदोलन हुए, उन सब के अंदर इनका जानकी देवी बजाज का भी बहुत बड़ा रोल इसके इनके अंदर है, क्योंकि जमनालाल बजाज की वाइफ थी। और स्वदेशी आंदोलन में सात रुपए में चरखा खरीदकर सूत काटने लगी थी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया हुआ है। ऐसे क्वेश्चन सीधे सीधे आ जाते हैं, क्योंकि बेसिकली जैसे स्वदेशी आंदोलन चल रहा था तो हमें अपना अपनाना था, मतलब खुद का, अपन ये बाहर की जींस कपड़े नहीं बोले नहीं खरीदना, अपन खुद का खुद चरखा काट के और खुद से कपड़ा बना के अपन को काम करना। स्वदेशी जो आंदोलन आपको पता है गांधी जी के साथ में इन्होंने फुल पार्टिसिपेट किया। जयपुर प्रजामंडल जब हुआ था तो जयपुर प्रजामंडल 1944 के अधिवेशन की अध्यक्ष अध्यक्षता जो थी वो जानकी देवी बजाज को चुना गया था। वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन सीधा सीधा आने वाला है कि जयपुर प्रजामंडल के दौरान निम्न में से कौन सी महिला अध्यक्ष भी रह चुकी हैं, तो उनका नाम है जानकी देवी बजाज, ठीक है, वाइफ ऑफ जमनालाल बजाज। विनोबा भावे के विनोबा भावे के बारे में पढ़ चुके। विनोबा भावे ने भूदान, ठीक है, भूदान आंदोलन किया था, जमीन दान करने और डोनेट करने वाला, और अपनी पूरी संपूर्ण जमीन जो है ये लोगों को दान करके चले गए थे। वो किसानों को मैंने कहा था ना एक एक हेक्टर कि जिसके पास में जमीन नहीं है, अपन विनोबा भावे के बारे में पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना, पार्ट वन पढ़ा आई थिंक, ठीक है। तो जब इन्होंने भूदान आंदोलन किया, भू का मतलब जमीन, तो जमीन का दान, जब भूदान आंदोलन किया तो उस दौरान 108 कुओं, कुएं होते हैं ना वेल्स, कुएं कुएं जिससे पानी निकाला जाता है वेल्स, 108 कुओं का निर्माण जो है जानकी देवी बजाज ने किया। मतलब कि विनोबा भावे के भूदान मूवमेंट में इन्होंने पार्टिसिपेट किया, वेरी इंपॉर्टेंट है। 1956 में हमारी सरकार ने पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया। तो समझ सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से डेफिनेटली क्वेश्चन आना तय है। प्लस सिविल सर्विसेज में भी अगर आपको कोई चार पांच पॉइंट लिखने होते हैं, लेकिन मैंने एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा ही लिखा आपके लिए, तो ये नोट्स आपके लिए पर्याप्त हैं, फैक्ट भी हैं और आपके सिविल सर्विसेज में राइटिंग प्रैक्टिस के लिए भी जो आगे तक बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। तो ढंग से बनाना, अच्छे से बनाना। और पता नहीं ऐसे खूब सारे बच्चे हैं कि वो कौन पता नहीं एक दो जने कह रहा पढ़ाते रहो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी अपना पढ़ते रहते हैं, जबकि मैं वो सारी चीज़ें पहले पढ़ा चुका, ठीक है। तो चीज़ें मैंने बहुत कुछ करवाई हैं आपको। आप ढंग से अगर इस चैनल पर स्टडी करेंगे ना तो आपको ऐसा मटेरियल मिलेगा जो बहुत हाई लेवल का है, सिविल सर्विसेज लेवल का, बहुत डीप, आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस उनको पढ़ लो ढंग से, जितना लिखा है आपने उसको ढंग से पढ़ लो और बस लाइव टेस्ट दिया करो, बस प्रैक्टिस करो। बाकी एक वही मैं रोजाना कहता हूँ, एक बुक को सौ बार पढ़ो, सौ बुकें मत पढ़ो, ये पढ़ लूँ वो पढ़ लूँ, वो मिलेगा वही आधा अधूरा, इसलिए ध्यान रखें। ये तो आपने देखा भी होगा।
अब बात करते हैं मैं नारायणी देवी वर्मा की। तो सिंगोली मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ। विवाह आपको पता है, ये इंपॉर्टेंट है, माणिक्यलाल वर्मा की वाइफ है। माणिक्यलाल वर्मा का कितना बड़ा इंपॉर्टेंस अपन पढ़ चुके, उनकी वाइफ है नारायणी देवी वर्मा, ठीक है। बिजोलिया किसान आंदोलन के समय इन्हें कुंभलगढ़ के किले में बंदी बना लिया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में माणिक्यलाल वर्मा का साथ दिया था, फिर इनको बंदी बना के रख लिया, क्योंकि महिलाओं को बंदी बना के रखते थे अंग्रेज, क्योंकि महिलाएं जो है महिलाओं को इकट्ठा करती थी, इन सबको इकट्ठा करती थी। तो महिला शिक्षा, हालांकि महिला शिक्षा के लिए भीलवाड़ा में महिला आश्रम, बेसिकली इनका एक ही टारगेट था कि महिलाएं पढ़े और ये चूल्हा चौकी जो घर का काम करती है उससे थोड़ी बाहर आए, तो महिला आश्रम संस्था स्थापित की थी इन्होंने। और 1970 में राज्यसभा के लिए निर्वाचित किया गया था, राज्यसभा के लिए, ये भी बड़ी बात है। 1970 में, 1970 में राज्यसभा के लिए, मतलब राज्यसभा सांसद, समझ पा रहे हो ना भाई। आपको पता है लोकसभा राज्यसभा दो तरह के सांसद होते हैं, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं। तो राजस्थान की मैं बात करूँ, राजस्थान में फिलहाल अभी राजस्थान में राज्यसभा से 10 मेंबर जाते हैं और लोकसभा में 25 मेंबर जाते हैं, मतलब वो लोकसभा के एमपी कहलाते हैं और ये राज्यसभा के एमपी कहलाते हैं। तो 1970 में राज्यसभा के लिए इनको निर्वाचित किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है सारे के सारे नारायण देव वर्मा के बारे में, जो कि वाइफ थे माणिक्यलाल वर्मा की। किशोरी देवी के बारे में सुन रखा है किसान आंदोलन के टाइम पर, ये चौधरी हरलाल सिंह खर्रा जी की वाइफ थी, ठीक है। शेखावाटी किसान आंदोलन, सीकर किसान आंदोलन में, झुंझुनू किसान आंदोलन में सब में पार्टिसिपेट किया किशोरी देवी ने। और शेखावाटी क्षेत्र में महिलाओं के प्रति अमानवीय व्यवहार करने वालों के विरोध में सीकर जिले में, आपको पता है कटराथल, अपने सब कुछ पढ़ रखा है, दस हजार जाट महिलाओं के साथ में कटराथल सम्मेलन किया था इन्होंने। बिल्कुल आज तक का सबसे बड़ा महिला सम्मेलन है वो, दस हजार प्लस महिलाओं के साथ में किया था। कटराथल नामक जगह पड़ती है, 1934 होगा नहीं ये रहा 1934 में, ठीक है। तो कटराथल नामक स्थान पर किशोर देवी की अध्यक्षता में एक विशाल महिला सम्मेलन किया था 1934 में, जिसमें लगभग दस हजार महिलाओं ने भाग लिया था। बहुत बड़ा विशाल सम्मेलन था। ये अपन इनके बारे में जान चुके, बस ये ध्यान रखना सरदार हरलाल सिंह खर्रा की वाइफ। नगेंद्र बाला के बारे में सीईटी में भी क्वेश्चन आ चुका, रीट में भी आ चुका। देश की पहली महिला जो जिला प्रमुख बनी, ध्यान रखना, देश की पहली महिला जिला प्रमुख बनी थी उन्नीस सौ साठ में कोटा में, लिखा नहीं क्या, ये रहा, ये रहा, ठीक है। तो देश की पहली महिला जिला प्रमुख 1960 में बनी, कोटा की जिला प्रमुख बनी। पहला क्वेश्चन ये है। देखो आपको पता है कि जिला प्रमुख एक डिस्ट्रिक्ट हेड मान लीजिए आप, ठीक है, जिला प्रमुख प्रधान से भी ऊपर होता है।
जैसे कि आपने देखा होगा वार्ड पंच है, सरपंच है, पंचायत समिति सदस्य है, प्रधान है, जिला प्रमुख है, उनके ऊपर फिर एमएलए, एमपी, इस हिसाब से कड़ी कड़ी से कड़ी जुड़ी होती है। तो देश की पहली महिला जिला प्रमुख बनी थी नगेंद्र बाला, कोटा की, ठीक है, 1960 की बात है। और 1970 में कौन बनी राज्यसभा राज्यसभा सदस्य कौन बनी? वो बनी वर्मा। ये देखो कि ये तो क्या इनका ये रहा 1970 में राज्यसभा की मेंबर नारायण देवी वर्मा, ठीक है। तो 1970 में वो नारायणी देवी, न सा नारायण देवी, न सा नगेंद्र बाला, ये 1960 में। तो मतलब ये पॉलिटिक्स में एक दो दिन आई है, यहीं से क्वेश्चन आता है। राजनीति के अंदर कम ही महिलाएं आई हैं, इसलिए यहां से डेफिनेटली क्वेश्चन बन जाता है। तो याद रखने का तरीका भी याद रखो, कभी कभी क्या है कि ईयर भी पूछ लिया जाता है, इसलिए वो साठ है सत्तर है, ठीक है। फिर स्वाधीनता सेनानी एवं दो बार विधायक भी रही है नगेंद्र बाला, दो बार एमएलए। विधायक का मतलब क्या हो गया, ये दो बार एमएलए रह चुकी हैं, ठीक है, नगेंद्र बाला। और इनका 84 2010 में निधन हो गया चौरासी साल की उम्र में। बेसिकली इनका एक बहुत बड़ा फैक्ट और है, क्या है, केसरी सिंह बारहठ की पोती है ये, देखो ये रहा, केसरी सिंह बारहठ की पोत्री है, जो अपन केसरी सिंह बारहठ के बारे में जान चुके, वीर योद्धाओं, इनकी वीर योद्धा थे ये भी, इनके बारे में जान चुके। तो नगेंद्र बाला इनकी पोती थी, ठीक है ना, पोत्री मतलब जानते हो, केसरी सिंह बारहठ इनके दादाजी थे, ठीक है, ओके। और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, और 45-46 में जो प्रेस एक्ट का विरोध किया था, प्रेस एक्ट आया था आपको पता अंग्रेजों द्वारा लाया गया था, इसका भी प्रेस एक्ट जानते हो ना, जैसे मीडिया वाले जो होते हैं, तो अंग्रेजों द्वारा लाया गया था, इसका भी भयंकर तरीके से इन्होंने विरोध किया था। तो ये सब बातें नगेंद्र बाला के बारे में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड मटेरियल है, इनको ढंग से पढ़ लेना, सीधा सीधा क्वेश्चन यहीं से आएगा। <clears throat> रतन शास्त्री, हीरालाल शास्त्री के बारे में सुना होगा आपने, है ना। तो हीरालाल शास्त्री की <laughs> वाइफ है रतन शास्त्री, जन्म इनका भी मध्य प्रदेश एमपी के अंदर हुआ, <clears throat> और हीरालाल शास्त्री का विवाह, सॉरी हीरालाल शास्त्री से इनका विवाह हुआ, और सन 1955 में पद्मश्री इनको मिल चुका है, बहुत बड़ा सम्मान भारत का, पद्मश्री से सम्मानित जो है रतन शास्त्री को किया जा चुका है। महिला एवं बाल कल्याण के क्षेत्र में इनके योगदान के लिए ने जमुना लाल बजाज पुरस्कार, आपको पता है कि जमुना लाल बजाज पुरस्कार जो है वो महिला बाल कल्याण में जो भी काम करता है उसको मिलता है, ठीक है। तो इनको ये पुरस्कार भी मिल चुका है, जमुना लाल बजाज पुरस्कार, और पद्म भूषण भी इनको मिल चुका, ठीक है। तो पद्म भूषण, पद्मश्री और जमुनालाल बजाज तीनों पुरस्कार से सम्मानित है रतन शास्त्री, हीरालाल शास्त्री की वाइफ, जन्म एमपी। उन्नीस सौ बयालीस बयालीस में क्या हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन। तो भारत छोड़ो आंदोलन में देखो इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया था और इन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है, कार्यकर्ताओं की खूब मदद की, बट अंडरग्राउंड रखी, भूमिगत रखी, ठीक है ना, मतलब कभी बाहर नहीं आए की थी, ठीक है। और सत्याग्रह आंदोलन में भी सक्रिय रूप से इन्होंने भाग लिया था गांधी जी के साथ में, ठीक है। तो ये सब बातें रतन शास्त्री जी की है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हीरालाल शास्त्री की वाइफ है, एमपी में इनका जन्म हुआ। कालीबाई रास्तापाल कांड आपको पता है, डूंगरपुर वाली घटना, ठीक है, बिल्कुल। इनके बारे में अपन सेंधा भाई गुरुजी के बारे में जब पढ़ा तब पढ़ चुके, लेकिन फिर भी इनके स्पेशली इनके बारे में अपन और पढ़ेंगे। और वैसे देखो शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है ना, शिक्षा के क्षेत्र में कालीबाई के नाम से पुरस्कार भी दिया जाता है, ये भी मैं आपको लिखवा चुका, ठीक है। इन कालीबाई के नाम से जो है <clears throat> पुरस्कार भी दिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना शिक्षा के क्षेत्र में, ठीक है ना। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा सम्माननीय है, क्योंकि एक गुरुजी के लिए, अध्यापक के लिए <clears throat> अपनी जान दे दी थी। डूंगरपुर जिले में गांव है रास्तापाल, उसके निवासी ये भील कन्या है, ठीक है, कालीबाई रास्तापाल की पाठशाला में पढ़ती थी। <clears throat> जब राजा ने आदेश दिया कि भाई इस पाठशाला को बंद किया जाए, <clears throat> अंग्रेजों का राज था, अंग्रेज भी नहीं चाहते थे कि पढ़ाई करे लोग, और राजा भी नहीं चाहता था, क्योंकि जब तक अंगूठा छाप रहेंगे तभी राज किया जा सकता है। अगर पढ़ लिख गए, समझदार हो गए, तो फिर राज नहीं कर सकते, क्योंकि फिर तो जैसा कि आज है, आज जल्दी से उल्लू नहीं बनते, दुनिया पढ़ी लिखी हो गई है, <clears throat> ठीक है, तो हर समझते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है, पहचान करना आ गया। तो ये इनको अनपढ़ करना चाहते थे, इस पाठशाला को बंद करना चाहते थे। तो जब वो आए, <clears throat> जीप के अंदर भर के पुलिस फोर्स आई, तो नाना भाई खांट की पिटाई कर अध्यापक सेंगा भाई को ट्रक से बांध दिया और घसीटा। वह पुलिस की गोलियों ने, तो फिर आपको पता ही कि ये छोटी सी कहानी है, वैसे मैंने शॉर्ट में लिखा है कि नाना भाई खांट की पिटाई की थी, वो टीचर थे, नाना भाई खांट के बारे में पढ़ चुके, और उनकी तो खैर हत्या हो गई थी, गोली लग गई थी पुलिस की। और फिर ये सेंगा भाई जो अध्यापक थे, जो दूसरे टीचर, दो टीचर थे, ये दूसरे वाले जो टीचर थे, इनको ट्रक के बांध के और जीप के बांध के अलग अलग कहानियाँ हैं, तो उसको रस्सी से बांध के घसीटा। तो जब घसीट रहे थे तो ये पुलिस के आपको पता है कालीबाई जाती है, उनके साथ में रस्सी के चिपक जाती है, फिर रस्सी को काट देती है, वो सब अपने जो दराती होती है ना, जो चारा काटते हैं, घास काटते हैं, उस दराती से काट दिया। तो फिर इनको साथ में कालीबाई को भी गोलियों से छलनी कर दिया था। तो 18 जून 1947 को जो कालीबाई को छलनी किया, 20 जून को अपने इन्होंने जो इनकी जान चली गई। अंत में अपने गुरु को बचाने के प्रयास में कालीबाई ने 20 जून 1947 को दम तोड़ दिया। रास्ता पाल में इनकी इसकी स्मृति बनी हुई है, इनकी याद में एक स्टेचू टाइप बना हुआ है, स्मृति बनी हुई है। और डूंगरपुर में भी, डूंगरपुर में गेप सागर है ना, गेप सागर लेक, गेप सागर झील जो है, गेप सागर के किनारे एक पार्क में कालीबाई की मूर्ति भी लगी हुई है, ठीक है। तो कालीबाई और कालीबाई के सम्मान में शिक्षा के क्षेत्र में कालीबाई नाम से पुरस्कार भी दिया जाता है। तो ये सारी बातें अपन को पढ़नी है। कालीबाई वाली भी वेरी इंपॉर्टेंट है, डूंगरपुरी घटना रास्तापाल डूंगरपुर जिले में पड़ता है।
अंजना देवी चौधरी, तो आपको पता ही है, अपन ने जब अपन ने किसान आंदोलन पढ़े थे तब रामनारायण चौधरी के बारे में पढ़ा था, उनकी वाइफ है अंजना देवी चौधरी, ठीक है। जन्म नाइन एटीन नाइनटी सेवन में हुआ, श्री माधोपुर सीकर, ये श्री माधोपुर अलग से जगह पड़ती है सीकर में, वहां जन्म हुआ। अग्रवाल परिवार, ठीक है। अंजना देवी चौधरी वैसे अग्रवाल थे, लेकिन ये रामनारायण चौधरी से विवाह कर लिया था, इसलिए आगे भी इनके नाम में आगे भी चौधरी लग गया। विवाह रामनारायण चौधरी से हुआ 1911 के अंदर, और 1921-24 में मेवाड़ बूंदी राज्यों की स्त्रियों में राष्ट्रीयता है, समाज सुधार है, ये सब काम किए। बेसिकली मेवाड़ और बूंदी राज्यों के जितने भी क्षेत्र थे वहां पर, अजमेर में भी क्या था, राजस्थान में भी खूब जगह अजमेर, बूंदी, मेवाड़, इन सब के अंदर जो है महिलाओं में राष्ट्रीयता की भावना भरने के लिए और समाज सुधार के काम हो, जितने भी ये भेदभाव होते हैं, जात पात के भेदभाव होते हैं, इन सब का मतलब कटाक्ष किया, हमेशा से उनका विरोध किया। जितने भी सती प्रथा, पर्दा प्रथा, इनका विरोध किया, इन सब में सुधार हो, महिलाएं पढ़े, आगे बढ़े, इनके लिए प्रयास इन्होंने किया। 1924 में बिजोलिया में लगभग 500 स्त्रियों के जत्थे के नेतृत्व करके नाजायज हिरासत से किसानों को भी छुड़ाया था, <clears throat> ठीक है ना। 500 महिलाएं साथ में आई थी और नाजायज तरीके से किसानों को बंदी बना रखा था। तो ये 500 का जत्था, जत्था का मतलब ग्रुप में लोग इकट्ठे होकर ये महिलाएं आई और उनको भी छुड़ाया था। ये भी एक बहुत अच्छा काम इनका। और चौंतीस छत्तीस ईस्वी तक अजमेर के नारोली आश्रम में रहकर हरिजन सेवा कार्यों में भाग लिया इन्होंने, ठीक है ना, क्योंकि हरिजनों के साथ में ये ऊंच नीच वाला सिस्टम, मंदिर प्रवेश वाला सिस्टम, इन सब पाबंदी को हटाया था। तो बहुत अच्छे प्रयास किए अंजना देवी चौधरी ने भी, ये भी अपन ने पढ़ लिया, रामनारायण चौधरी की वाइफ, ठीक है, जन्म सीकर। अब रमा देवी, रमा देवी का जन्म जयपुर में हुआ, ठीक है, जयपुर में। इनका विवाह है ना बेसिकली छोटी उम्र में हो गया था, मात्र सात साल की उम्र में हो गया। और ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं यहां से दो क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगवा रहा हूं जो न जाने कितने ही एग्जाम में आ चुके हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। सेकंड ग्रेड जो वरिष्ठ अध्यापक का एग्जाम होता है वहां पर भी क्वेश्चन आया है और भी एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं कि इनका विवाह सात वर्ष की उम्र में ही हो गया था और ग्यारह वर्ष की छोटी आयु में ही विधवा हो गई थी, ठीक है, हस्बैंड की डेथ हो गई। फिर इनका पुनर्विवाह हुआ, ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि इनमें से कौन सी ऐसी महिला है जिनका पुनर्विवाह हुआ। पुनर्विवाह हुआ लादूराम जोशी के साथ में, <clears throat> ठीक है, ये भी ध्यान रखना। और ऐसे ही एक मैंने नोट लिखा है नीचे, इनका भी पुनर्विवाह हुआ है, तो ध्यान रखिए दो महिलाएं बेसिकली हमें देखने को मिलती हैं इतिहास में, जहां जिनका मतलब बेसिकली जो इनमें जिनका इनमें रोल भी था, स्वतंत्र सेनानियों में भी उनका नाम आता था, तो पुनर्विवाह भी हुआ।
दूसरी कौन सी थी? विजया बहन भावसार। विजया बहन भावसार का भी सेम सीन था, ऐसे ही इनके भी हस्बैंड की डेथ हो गई थी, तो इनका पुनर्विवाह हुआ धूलजी भाई भावसार के साथ में, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। तो रमा देवी का पुनर्विवाह लादूराम जोशी के साथ में हुआ और विजया बहन भावसार का धूलजी भाई भावसार से विवाह हुआ, ठीक है। अगला, ये बहन और भाई अपने नाम के साथ बेसिकली गुजरात साइड के जो लोग होते हैं आपको पता वो लगाते हैं। बिजोलिया आंदोलन के समय रमा देवी को गिरफ्तार कर लिया था। वैसे तो खूब सारी महिलाओं को गिरफ्तार किया जाएगा बिजोलिया किसान आंदोलन के अंदर, क्योंकि ये ये किसानों का साथ देंगे तो अंग्रेजों को राजाओं की बात अच्छी नहीं लगेगी, तो इनको गिरफ्तारियां कर लेंगे, छोटे छोटे बच्चों के साथ में गिरफ्तारी देंगे, लेकिन गिरफ्तारी दे देंगे, फिर भी पीछे नहीं हटेंगी। और 1930-32 ईस्वी में सत्याग्रह एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन में इन्होंने भाग लिया और जेल भी गई। तो ये सब क्वेश्चन अपना इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पुनर्विवाह वाली बात मत भूल जाना, सेकंड ग्रेड में आ चुकी है। मिस लूटर, ये कहानी मैंने आपको शायद पहले भी बता रखी है। ये एक अंग्रेज महिला है, ठीक है, अंग्रेज महिला है, जन्म इंग्लैंड के अंदर हुआ, वो अपन सब बातें पढ़ चुके हैं, वहां पर अटैक हुआ था तो वहां से भाग के आ गई थी, फिर यहाँ पर रही। यहाँ पर जो महारानी है, ठीक है, गायत्री देवी, महारानी गायत्री देवी के नाम से एक स्कूल थी, ठीक है, महारानी आज भी है वैसे, महारानी गायत्री देवी, महारानी गायत्री देवी के नाम से जयपुर में एक स्कूल थी। ये स्कूल है बेसिकली गायत्री देवी नहीं खोली थी, इसमें सिर्फ और सिर्फ राजा महाराजाओं के बच्चे ही पढ़ते थे बस, और कोई नहीं, ठीक है, राजा महाराजाओं के बच्चे ही पढ़ते थे, बेसिकली बड़े घराने के लोग पढ़ेंगे बोले साहब, इनका सेपरेट स्कूल होना चाहिए। तो ये जो पार्शलिटी लोग करते थे, इन्हीं का तो इलाज हो रहा है आज। आज देखो आप, तभी तो लोकतंत्र आया, जो ये भेदभाव वाले सिस्टम है अब खत्म है सब। ऐसा कोई सिस्टम होता है कि अलग से बच्चे पढ़ेंगे, लेकिन मनमर्जी थी, राजाओं का राज था, तभी तो राजाओं का राज तुरंत खत्म हो गया, बिल्कुल जड़ खत्म हो गई। तो ये सब कारण है। महारानी गायत्री देवी के नाम से स्कूल खोला गया, जिसमें राजा महाराजाओं के बड़े घराने के लोग बच्चे पढ़ते थे, ठीक है। तो ये जो मिस लूटर है, ये एक्चुअली टीचर थी अपने वहाँ इंग्लैंड में, इंग्लैंड में पढ़ी लिखी, वहीं पे पढ़ाई लिखाई पूरी करी और वहाँ टीचर थी। तो इसको महारानी गायत्री देवी ने अपने यहाँ स्कूल में रख लिया, ठीक है, कि तो वहाँ क्या वापस जाएगी, खतरा है, तो यहीं रहो और अपने बच्चों को पढ़ाओ। तो क्योंकि ये हाई फाई लोग होते हैं तो इंग्लिश पढ़ाती थी इनको, ठीक है, ये चीज़ें हैं। तो इसका पूरा नाम था लिलियन गोडाफ्रेडा डामिथ्रोन। वैसे आपको लूटर पूरा नाम आपको याद करने की जरूरत नहीं, मैंने इसे लिख दिया, बाकी मिस लूटर के नाम से क्वेश्चन आता है। जन्म 1930 में क्योमा ब्रह्मा में हुआ और वह इनकी शिक्षा दीक्षा इंग्लैंड के अंदर आ, मतलब पूरी हुई। लूटर ने अपने जीवन की शुरुआत अध्यापिका के रूप में की, मतलब टीचर थी, और महिला जगत में शिक्षा के प्रसार के लिए भारत सरकार ने 1970 में इन्हें पद्मश्री से अलंकृत भी किया, क्योंकि राजाओं का राज था, सारे बस बड़े बड़े लोगों का सिस्टम था, तो इन्होंने भी इनको पद्मश्री मिल चुका है, क्योंकि महिला शिक्षा बेसिकली और वैसे राजा महाराजाओं के बच्चों को पढ़ाते थे बेसिकली तो, तो लेकिन वही बात है, बस पढ़ाती थी तो बस चाहे बच्चे कोई से भी हो, तो ये सम्मानित भी इनको किया गया।
1976 में ब्रिटिश सरकार ने भी महिला शिक्षा में कार्य करने के लिए इनको ब्रिटिश जो इंग्लैंड थे उन्होंने भी इनको सम्मानित किया कि वाकई यार हमारे यहाँ से एक पढ़ी हुई टीचर ने बहुत अच्छा काम किया, उन्होंने भी सम्मानित किया इनको। और जयपुर में इनका निधन हो गया 20 जून 1980 को जयपुर में इनका निधन हो गया, ठीक है। तो ये है मिस लूटर। अब है जानकी देवी। जानकी देवी बिजोलिया आंदोलन के प्रेरणा विजय सिंह पथिक की वाइफ है, ठीक है। क्वेश्चन सीधे सीधे आते हैं, विजय सिंह पथिक का नाम है तो जानकी देवी। अपने पति की प्रेरणा पाकर जानकी देवी भी स्वतंत्र संग्राम में कूद पड़ी और बलिदान हो गई, पूरी जान न्यौछावर कर दी। और पूरे बिजोलिया किसान आंदोलन के अंदर आपको पता ही है, उसमें भी हर जगह मतलब जहां भी विजय सिंह पथिक ने कहा हमेशा पार्टिसिपेट किया, तो इनका भी नाम आता है। सीता देवी अलवर रियासत के नीमूचना पर नीमूचना हत्याकांड वो सब कुछ पढ़ चुके हैं, नीमूचना वाली बातें अलवर में किसानों वाली वो। तो अलवर रियासत के नीमूचना गांव के किसान रघुनाथ की बेटी अलवर किसान आंदोलन 1925 जो हुआ था 22 से 25, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। तो अलवर रियासत से इनका जन्म है, अलवर जन्म, अलवर में नीमूचना में वहां पर जन्म हुआ और उस आंदोलन में इनको पार्टिसिपेट इन्होंने किया था। और नीमूचना गांव में गोलियां बरसानी शुरू की तो सीता देवी किसानों को ललकार रही थी। जब अंग्रेज वगैरह ये गोलियां शुरू कर रहे थे तो किसानों के साथ हमेशा उनको मतलब हौसला अफजाई करती, ललकारने का काम करती, तो वो सीता देवी है, ठीक है, बिल्कुल ये भी इनके बारे में अपन पढ़ लिया। श्रीमती दुर्गा देवी शर्मा, जब नमक सत्याग्रह किया था गांधी जी ने, तो नमक सत्याग्रह के दिनों में इन्होंने अपने विवाह तक, महंगे विवाह तक की जो भाई इन्होंने, इनकी जब शादी हुई थी तो आपको पता है शादी में बड़े महंगे महंगे कपड़े पहने जाते हैं और कुछ तो कुछ तो ऐसे कपड़े होते हैं शुभ माने जाते हैं, उनको मतलब कहते हैं कि संभाल के रखते हैं वाट जो भी। तो नमक सत्याग्रह के दिनों में इन्होंने अपने विवाह मतलब अपनी शादी में जो कपड़े यूज किए थे उन वस्त्रों की भी चोमू, चोमू जगह पड़ती है जयपुर के पास में ही है, वहां पर इन्होंने होली जला दी थी कि मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे चाहिए सिर्फ अपना अपना स्वदेशी कपड़ा चाहिए, ये विदेशी कपड़े नहीं चाहिए, भले ही मेरी शादी का क्यों ना हो, ठीक है। इसलिए इनका कोटेशन भी आता है, इनमें स्वदेशी कूट कूट के भरी हुई थी। श्रीमती दुर्गा देवी, दुर्गावती देवी, वो तो दुर्गा देवी है, ये दुर्गावती देवी है, ठीक है, शिक्षित महिला थी। शेखावाटी किसान आंदोलन में इन्होंने, इनको अपने पढ़ा था, पढ़ा था ना ताड़केश्वर, ठीक है, तो पंडित ताड़केश्वर के बारे में पढ़ा था शायद पार्ट टू में, तो अपने पति का साथ दिया था इन्होंने, ये ताड़केश्वर की वाइफ है श्रीमती दुर्गा देवी, ठीक है, दुर्गावती देवी, ये भी आपको ध्यान रखना है। श्रीमती लक्ष्मी देवी आचार्य, आचार्य का मतलब है ये टीचर है, ठीक है, प्रोफेसर है। 1930 से इकतीस में इन्होंने कलकत्ता में विदेशी कपड़ों के बहिष्कार आंदोलन में भाग लिया, ठीक है। मतलब ये जितने भी अच्छे काम करेंगे भाई, विदेशी कपड़ों की होली जलाना है, इसका मतलब है स्वदेशी कूट कूट के भरी हुई है, ठीक है। तो इन्होंने विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया, बाइकॉट किया और 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन में दोनों बार छः छः माह की इनको जेल भी हुई। बीकानेर प्रजामंडल की संस्थापक में भी इनका नाम आता है।
बीकानेर प्रजामंडल में कहते हैं कि लक्ष्मी देवी भी फाउंडर, जब जब आपको पता है कि कहीं कहीं पर एक संस्थापक नहीं होते, तीन चार पांच संस्थापक होते हैं, तो इनका बीकानेर प्रजामंडल जब मैंने पढ़ा था आपको बताइए, तो उन संस्थापकों में भी लक्ष्मी देवी आचार्य का नाम भी आता है, याद रखना। 1940 के बाद व्यक्तिगत सत्याग्रह में गिरफ्तार हुई और जेल में ही इनकी मृत्यु हुई थी, यह भी ध्यान रखना। इनकी मृत्यु, यह भी एक पहली महिला है मानो एक तरीके से इनकी जेल में मृत्यु हुई, तो यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाएगा, लक्ष्मी देवी आचार्य। ऐसे ही श्रीमती सत्यभामा, सीईटी में भी क्वेश्चन आ चुका, रीट में आ चुका, सेकंड ग्रेड सब में आ चुका। गांधी जी के मानस पुत्री के रूप से प्रसिद्ध है, तो बहुत बार पूछा गया है। तो गांधी जी की मानस पुत्री श्रीमती सत्यभामा बूंदी, ये जितने भी आगे लिख रखा है ये जन्म स्थान है इनका। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है गांधी जी का पांचवा पुत्र, गांधी जी की मानस पुत्री, तो पांचवा पुत्र अपन परसों कल पढ़ा था और गांधी जी के मानस पुत्री आज पढ़ रहे हैं, ठीक है। ब्यावर अजमेर आंदोलन 1932 का जो भार इन्हीं कंधों पर आ पड़ा, मतलब आपको ये सब इतना सा समझना है। मेन बात तो वही है गांधी जी की मानस पुत्री वाली, गांधी जी की मानस पुत्री थी और ब्यावर अजमेर के पास में जगह पड़ती है, तो अजमेर में ही है वैसे। तो ब्यावर अजमेर में जब आंदोलन हुआ था 1932 में, तो वो सत्यभामा ने उनकी लीडरशिप की थी। ऐसा ही है इंदुमती गोयनका, गोयनका सरनेम है, ये जोधपुर में, ठीक है, जोधपुर से लिंक है इन महिला का। 1930 में राष्ट्रीय महिला समिति की स्थापना इन्होंने की थी, इंदुमती गोयनका। ऐसे क्वेश्चन आ जाता है, इंदुमती गोयनका का संबंध है जोधपुर से, ऐसा या मारवाड़ से। शांता त्रिवेदी, नागपुर महाराष्ट्र में जन्म हुआ। शांता त्रिवेदी ने 1947 में उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की स्थापना इन्होंने की थी उदयपुर के अंदर, तो इनका भी नाम आता है, आपको याद रखना है। श्रीमती कोकिला देवी, नमक सत्याग्रह चलता था, आपको पता है नमक सत्याग्रह बहुत बढ़ चढ़ के गांधी जी ने मतलब चलाया था, उनमें हर किसी जिसने भी पार्टिसिपेट करेंगे वो हर कोई देशभक्त है, क्योंकि नमक के ऊपर टैक्स लगाना बहुत ही गलत था, इसलिए इन सब का नाम आता है। तो नमक सत्याग्रह में अन्य महिलाओं के साथ कोकिला देवी ने अजमेर में सत्याग्रह किया और गिरफ्तार हुई, ठीक है, ओके। श्रीमती खेतुबाई, बीकानेर में राष्ट्रीय भावनाओं का प्रचार प्रसार करने और अत्याचारों का मुकाबला करने को प्रेरित करना इनका मुख्य लक्ष्य रहा। श्रीमती खेतुबाई का संबंध बीकानेर से। शांता त्रिवेदी जयपुर में प्रजामंडल आंदोलन में भाग लिया और विद्यार्थियों में राष्ट्रीय चेतना का संचार, तो शांता देवी त्रिवेदी उदयपुर, सॉरी उदयपुर में, उदयपुर में, जयपुर नाम बोल दिया होगा मैंने, उदयपुर में, तो ये भी ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है। श्रीमती शांता त्रिवेदी का संबंध है उदयपुर। अब मैं बात करता हूं कुछ ऐसी महिलाएं जिन्होंने प्रजामंडल में भी पार्टिसिपेट किया। खूब सारे नाम तो अपन पहले पढ़ भी चुके, जैसे सीधा सीधा क्वेश्चन आता है कि रमा देवी देशपांडे का संबंध किस प्रजामंडल से है, ठीक है, तो ध्यान रखें हेडिंग आपको ये लगानी है, प्रजामंडल आंदोलन में महिलाओं की भूमिका।
अब अपन एक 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 प्रजामंडल लेंगे। पहले जयपुर प्रजामंडल की बात करें अपन। जयपुर में कस्तूरबा गांधी, रमा देवी देशपांडे और श्रीमती रतन शास्त्री, हीरालाल शास्त्री की वाइफ है। ये तीनों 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 जो हैं, ये जयपुर प्रजामंडल में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और जयपुर प्रजामंडल में अपने जितने भी सहयोगी थे, चाहे अपने हस्बैंड हो, चाहे और भी लोग, उन सबका साथ दिया। वैसे ही जोधपुर प्रजामंडल में नाम आता है, वो आता है महिमा देवी किंकर, ठीक है। महिमा देवी किंकर ने एक बुक थी जो मतलब प्रतिबंधित थी, मतलब रोक थी उस बुक को, कभी कोई पढ़ पढ़ता नहीं, कभी बाहर नहीं लाता, लेकिन इन्होंने उत्तर, उस बुक का नाम था उत्तरदायी शासन, ठीक है। तो ध्यान रखें, एक प्रतिबंधित पुस्तक उत्तरदायी शासन, उसको पढ़कर सुनाया था, इसलिए विवादों में रही। तो उनका नाम भी है महिला देवी किंकर, जो कि बैन थी, बैन थी कि इसको ही नहीं पढ़ेगा, लेकिन उन्होंने पढ़ के सुनाया लोगों को, ठीक है, ओके। फिर है बीकानेर प्रजामंडल। बीकानेर प्रजामंडल में नाम आता है, बीकानेर प्रजामंडल अध्यक्ष भी लक्ष्मी देवी भी अपन पीछे पढ़ के भी आने अपन, ठीक है। अभी पीछे पढ़ा था लक्ष्मी देवी जी के बारे में, देखो मैं बताऊं शायद यहाँ पढ़ा होगा अपन ने, देखो ये लक्ष्मी देवी आचार्य, ठीक है। तो इनका बीकानेर प्रजामंडल में नाम आता है। तो मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं, बस एक छोटी सी बात याद रख लेना, जो हालांकि इनका नाम तो इतना सा ही है, बाकी अपन पीछे पढ़ लिया, एक छोटा सा नोट लगाना है अलग से, ये अलग से है ना इनका, हालांकि लक्ष्मी देवी से कोई संबंध नहीं है। ये जो बीकानेर प्रजामंडल था, इस बीकानेर प्रजामंडल के अंदर बीकानेर की थोती पोथी, समझना मेरी पूरी बात को सुनना, बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, मैंने ये ये याद आ गया था, पीछे शायद लिखवा ही नहीं, इसलिए मैंने सोचा कि यहाँ लिखवा देता हूँ, क्योंकि मैंने कहा भी ना आपको कि मैं खूब सारी चीज़ें कहीं और लिखा देता हूँ, इसलिए वहाँ नहीं लिखा के वहीं और लिख लेते, अपन बात एक ही है, कंटेंट आपको अगर पूरा पढ़ेंगे, हर चीज़ पढ़ोगे तो सब मिलेगी। बीकानेर की थोती पोथी नामक पुस्तक थी, जिसमें गंगा सिंह ने आपको पता है गोल्डन जुबली करी थी, उस गोल्डन जुबली में बहुत अनाप शनाप खर्च किया था, तो उस अनाप शनाप खर्च का समाचार पूरे के पूरे छपवाए गए थे इस बीकानेर की थोती पोथी में। कहा कि थोती पोथी है, कुछ नहीं है, खुद के लिए खर्च करता है, बेहुदा जनता के लिए कुछ भी खर्च नहीं है। तो अनाप शनाप खर्च, एक क्वेश्चन आया हुआ है कि गंगा सिंह की गोल्डन जुबली में हुए अनाप शनाप खर्च के बारे में किस पुस्तक में मिलता है, तो बीकानेर की पुस्तक है, उसका नाम बीकानेर की थोती पोथी, इस पुस्तक में जो इस खर्च का विवरण है। ऐसा ही मेवाड़ प्रजामंडल में नाम आता है नारायणी देवी का, ठीक है, जो माणिक्यलाल वर्मा की वाइफ है, अपन इनके बारे में पीछे पढ़ चुके हैं। भरतपुर प्रजामंडल में श्रीमती त्रिवणी, त्रिवणी है वैसे, त्रिवणी देशराज की वाइफ है, और श्रीमती भगवती गौरीशंकर मित्तल की वाइफ है। और इन्होंने बेसिकली क्या है कि भरतपुर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो जलियांवाला बाग घटना की याद में भरतपुर में सात से तेरह एक वीकली अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस के बीच में राष्ट्रीय सप्ताह मनाया था इन्होंने। तो एक देशभक्ति को संदेश किया, ठीक है, अंग्रेजों के खिलाफ। तो ये सब महिलाओं के बारे में अपने जाना तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ढंग से पढ़ना है।
और कुल मिला के जो पार्ट बने हैं तीन, ठीक है, वन और टू तो आपको पता है पुरुषों के बारे में है, और जो पार्ट थ्री अपन ने पढ़ाई है महिलाओं के बारे में, स्पेशली अपन ने सेपरेट वीडियो रख लिया है ताकि कोई सा भी क्वेश्चन क्या है कि अपने छूटे नहीं और कंटेंट भी इकट्ठा मिल जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो अब दोनों टॉपिक रीति रिवाज, ठीक है, रीति रिवाज और अपना ये हो गया अपना प्रमुख व्यक्तित्व मान लीजिए, भले प्रमुख योद्धा मान लीजिए, ठीक है, व्यक्तित्व मान लो, योद्धा मान लो या स्वतंत्र सेनानी मान लो, बात एक ही है। इन दोनों ही टॉपिक का टेस्ट आपका लाइव टेस्ट होना बाकी है, जो मैं जल्दी लेने वाला हूं, इनका लाइव टेस्ट ले लूंगा। और अब जो दिसंबर प्लान आपको मिलने वाला है आज ही, उस दिसंबर प्लान को ज़रूर ध्यान में रखना। और दिसंबर प्लान में मैंने बहुत कुछ करने वाले हैं, वीडियोज ही मिलते जाएंगे, जिनका सिलेबस पूरा हो रखा है उसे पीएचडी करने वाले हैं, फिर से रिकॉल चीज़ें करनी पड़ेगी। आपने सुना भी होगा, जिसकी भी, जिसका भी सिलेक्शन हुआ है उसकी एक ही बात है कि बार बार रिवीजन करो, नया भले ही पढ़ो लेकिन पीछे वाले को बार बार पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, क्योंकि चीज़ें रिवीजन करे बिना भले आप आगे बढ़ते जाओ, पीछे भूलते जाओ तो उसका कोई मतलब नहीं रह जाता। इसलिए अपन को आगे भी बढ़ना है लेकिन पीछे वाला बार बार रिवीजन करना है, ये आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। तो ये था अपना सेशन, दोनों टॉपिक मेजर टॉपिक रीति रिवाज वाला भी और ये आज अपने कंप्लीट हो जाते हैं। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ में, और आपको जो है दिसंबर जो प्लान मिल रहा है उसको आपको ज़रूर देखना है, बहुत गजब का प्लान होगा इस बार, ठीक है, ओके।